विनम्र, दुनिया में लोग फाइनेंशियली क्यों बर्बाद हो रहे हैं? इसलिए नहीं कि दुनिया में इन्वेस्टमेंट के नए नए टूल्स अवेलेबल नहीं है, भयंकर टूल्स अवेलेबल हैं। आप एक ढूँढने जाओ, एक ढूँढने जाओ, पच्चीस सौ चीज़ें मिलेंगी आपको। इसलिए हो रहे हैं कि उनके बेसिक्स वीक हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको उधार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ज़िंदगी में अगर आप कुछ बेसिक्स फॉलो कर लें। आपने बोला ना कि लोगों को उधार की ज़रूरत पड़ जाती है, I understand. जैसे मैंने एग्जांपल दिया मेडिकल इमरजेंसी वाला, वहाँ पे आपके पास क्रेडिट कार्ड था। तो अगर ऐसी सिचुएशन में रूल वन क्या होता है पर्सनल फाइनेंस का? रूल वन ये कोई नहीं बताता, हमने बहुत बार पहले इस पर चर्चा करी है। हर कोई शुरू करता है रूल वन इमरजेंसी फंड बनाओ। मैं बोलता हूँ रूल वन भैया पैसे कमाओ, राइट? इमरजेंसी फंड कैसे बनेगा जब पैसे कमाओगे, राइट?
सही बात है।
तो रूल वन पैसे कमाओ।
हाँ।
रूल वन ए, उस पैसे को ये सोचो हर साल कैसे बढ़ाना है।
हाँ।
रूल वन बी, अब आपने सोचना है कि भाई साइड्स में और कैसे कैसे टैप्स खोलनी है आपने, मतलब अपनी इनकम को और आपने एक और टैप्स क्या क्या खोलनी है। अब आते हैं रूल नंबर टू पे, रिस्क मैनेजमेंट। और रिस्क मैनेजमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई आपका स्टेप वन इमरजेंसी फंड आपके पास होना चाहिए अनप्लान्ड इवेंट्स के लिए, कि अनप्लान्ड इवेंट्स में आपको उधार ना लेना पड़ जाए। और यहीं पे लोग मार खा जाते हैं। रूल वन पहले तो ढंग से फॉलो नहीं करेंगे, थोड़ी सी इनकम आई, चलो भाई इन्वेस्टमेंट करते हैं भाई, ट्रेडिंग करते हैं भाई। और यार अगर आप, आप स्टूडेंट हो तो आपको एक इन्वेस्टमेंट और भी समझनी चाहिए कि सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट आप कहाँ कर सकते हैं अपने ऊपर, स्किल्स।
स्किल्स।
और ये मैं नहीं बोलता, वॉरेन बफे का ऐसे कोई ऐसे ही चलते फिरते इंटरव्यू ले रहा था कोई कॉलेज का लड़का है, उसने बोला कि आप कॉलेज स्टूडेंट्स को क्या सजेशन देना चाहेंगे। ये क्लिप आप ढूंढ भी सकते हैं, कहीं ना कहीं यूट्यूब पे जरूर मिल जाएगी, लिंक्डइन पे भी मिल जाएगी। वॉरेन बफे ने बोला कि भाई मैं यूथ को यही बोलना चाहूँगा, सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट वो है जो आप अपने ऊपर करते हैं।
हम्म।
आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करो और उसकी कंपाउंडिंग ज़बरदस्त होगी। तो खैर वापस आते हैं, अगर आप इमरजेंसी फंड बना रहे हैं, राइट, तो आपके लोन लेने के चांसेस कम हो जाते हैं, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप जो है वो फोमो में पढ़ के परचेजेस नहीं कर रहे हैं, अगर आप सोशल मीडिया के प्रेशर में आके परचेजेस नहीं कर रहे हैं, आप ऐप के प्रेशर में आके परचेजेस नहीं कर रहे हैं, आपके खर्चे कम हो जाते हैं। अगेन आपके उधार लेने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। ये बेसिक्स हैं। अगर किसी के बेसिक्स स्ट्रांग है, देर आर हाई चांसेस कि उसे जिंदगी में किसी भी अनप्लान्ड लोन की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट? और अगर पड़ेगी भी तो उसको भी उसके देखो, और इमरजेंसी फंड बनाते समय और अनप्लान्ड चीज़ों के लिए प्लान करते समय हमेशा एक चीज़ ध्यान रखें। अगेन शायद सेम एज एवर में ये बात लिखी हुई है, वो बोलता है कि risk is what you don't see.
Correct.
Risk वो होता है जो आपको दिखता नहीं है। फिर वो कैलिफोर्निया का एग्जाम्पल देता है कि कैलिफोर्निया में भूकंप आ सकते हैं और ये हो सकता है, ठीक है, और वो फिर क्या करते हैं, they prepare a bit extra. तो जब आप इमरजेंसी फंड बना रहे हो, आपका कंफर्ट जोन छः महीने पे आ जाए कि छः महीने का इमरजेंसी फंड बहुत है, तो पता क्या करना चाहिए, सातवें महीने का भी, सातवें महीने का भी बना लेना चाहिए, आठवें महीने का भी बना लेना चाहिए।
एक साल का। हम्म।
अब ये बातें बोरिंग है, इनमें वो किक नहीं मिल रही है कि महीने में दस परसेंट आ गया, इसमें वो चार्ट नहीं दिख रहा है, तो ये समझ नहीं आती है।
करेक्ट। मैं आपकी इसी वाली बात पे जो आपने बोला ना कि बेसिक रूल्स पर्सनल फाइनेंस के हैं, I want to go all the way to the first one.
मैं कोई ऐसी पर्सनल फाइनेंस की वीडियो नहीं जानता जो फाइनेंस ग्रोथ पे फोकस करती है through active income Because active income जो भी बढ़ाना सिखा रहा होता है वो यूजुअली एक टेक्निकल गुरु सिखा रहा होता है।
हम्म। hmm. हम्म।
अगर मैं मार्केटर हूँ, मुझे मार्केटर बताएगा कि और पैसे कैसे कमाने हैं, मेरा कस्टमर बताएगा।
हम्म।
अगर मैं सीए हूँ, राइट, तो मैं अपनी प्रैक्टिस बढ़ाऊंगा। I think खासकर यंग लोग क्या करते हैं, वो इतनी सी इनकम पे ओवर ऑप्टिमाइज कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है, सेविंग के लिए। वो ये सोचते हैं कि ज़िंदगी भर यही इनकम रहेगी, इसी के अंदर मैं अगर सिर्फ अपने स्किल पे ना काम करूं, बस थोड़े बहुत तिगड़म फिगर आउट कर लूँ कि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मार्केट है या फिर क्या कहते हैं क्रिप्टो वाली मार्केट के अंदर ये वाली चीज़ है, वो पूरे दिन बैठ के आंखें लाल करके चार्ट्स के ऊपर बैठे रहेंगे कि एक्टिव इन, क्योंकि एक डर है एक्टिव इनकम, जब आपको पता है कि अगर आप जाओगे ग्रो करने के लिए आपकी इंसल्ट होगी, क्योंकि आपको रियलाइज होगा अरे मुझे तो बहुत मेहनत करनी पड़ी एक्टिव इनकम करने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
So they instead go to a shortcut कि चलो थोड़ा सा किसी से उधार ले लेते हैं, ट्रेडिंग कर लेते हैं।
राइट राइट मैं आपको भी एक रिसेंट इससे मुझे घटना याद आ रही है। तो अभी मैंने एक लैंड ली है, मैं उस लैंड का कुछ डॉक्यूमेंटेशन करवाने एक ऑफिस में गया था। वहाँ मैंने एक व्यक्ति को देखा, वो मुझसे बात भी करे जा रहा है और मोबाइल पे भी लगा हुआ है, बात भी मुझसे बात भी करे, हाँ जी सर ये भी कर दो, फिर यहाँ पे हाँ जी सर ये भी कर दो, फिर यहाँ पे।
हम्म।
तो मैंने उससे पूछ लिया, मैंने कहा ट्रेडर हो गया? कहता हाँ सर आपको कैसे पता? मैंने कहा इतने गंदे तरीके से भाई मोबाइल पे काम करते करते और ये वाला काम भी तो कोई यही कर सकता है। एक्चुअली ही वॉज ट्रेडिंग बात करते करते।
हैं।
एग्जैक्टली। और ये देख के मैं हैरान हो गया। मैंने उसे समझाया, हम तो भाई टीचर आदमी है, टीचर आदमी दोष दर्शन सबसे पहले करता है, तो <laughs> वहीं पे दोष दर्शन हो गए कि ये ट्रेडिंग कर रहा है। तो वहाँ पे मैंने उसको थोड़ा समझाया, मैंने कहा भाई इन्वेस्टमेंट कर लो और ये सब अपने ऑफिस के टाइम पे करोगे, सोचो आप क्या लूज कर रहे हो, आपकी बात से कनेक्ट कर रहा हूँ, you are losing your productivity, you are losing your promotional opportunities.
हम्म।
आपका बॉस भी तो ये सारी चीज़ें देख रहा होगा, आपका एम्प्लॉयर भी तो ये सारी चीज़ें देख रहा होगा, एंड क्या इससे आपकी जॉब पे इंपैक्ट नहीं आ रहा होगा?
हंड्रेड परसेंट।
अगर आप चार लोगों को केटर करते हो, शायद आप दो को कर पा रहे हो, तीन को कर पा रहे हो, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट भी इंपैक्ट आ गया।
हम्म।
अगर आप चार की जगह तीन को कर पा रहे हो तो यार आप तो पीछे रह रहे हो।
हम्म।
ये बात हमें समझनी है कि हम सब अपने अपने ऑक्यूपेशन और प्रोफेशन में ऑक्यूपाइड हैं और हमारा वन पॉइंट एजेंडा होना चाहिए कि मैं अपने फील्ड में बेस्ट एफर्ट कैसे दूं।
हाँ।
आपके एफर्ट मीडियोकर नहीं होने चाहिए। कॉन्सिक्वेंस रिजल्ट क्या आएगा ठीक है देख लेंगे। मैंने तो आज तक यही सीखा अगर एफर्ट मीडियोकर नहीं है तो आपका रिजल्ट ठीक ही आता है यार, राइट।
हम्म।
सूनर और लेटर आपकी गेम अच्छी बन जाती है।
हम्म।
अब मैं विनम्र को बोल दूं, विनम्र भाई आपने क्या करना है, सुबह उठ के स्टॉक मार्केट नौ बजे देखनी शुरू करनी है, नौ पंद्रह पे एकदम एक्टिव हो जाना, एकदम बाबू बन के टीवी के आगे बैठ जाओ और ऊपर नीचे ऊपर नीचे खेलते रहो उसके साथ।
हम्म।
फिर साढ़े तीन बजे, वो साढ़े तीन नहीं होते हैं, आप सुबह सवा नौ बजे नहीं बैठते हो। जो रेगुलर ट्रेडिंग करते हैं, जो डेडिकेटेड ट्रेडर्स हैं, I respect them a lot भाई, बहुत टेंशन का काम है, बहुत ज़्यादा टेंशन का।
It's very high stress.
Yes, वो सुबह शायद आठ बजे बैठ जाता होगा यार, और वो मार्केट बंद होने के बाद भी दो तीन घंटे बैठा रहता होगा।
और यही चीज़ अगर आप अपने आप खुद भी देखो कि आपका प्रोफेशन हालांकि टीचिंग का है, आप भी एक बिजनेस रन करते हो, डिस्पाइट द फैक्ट कि आपका फैमिली टाइम है, ये सब ये सब है, आप भी जब वो टाइम फैमिली टाइम नहीं बिता रहे, आप अपने बिजनेस के बारे में ही सोच रहे हो।
राइट,
तो एट वन पॉइंट आप एक ही चीज़ से ऑब्सेस हो सकते हो। You it's it's very difficult to have multiple obsessions कि मैं बहुत ऑब्सेस्ड ट्रेडर हूँ, बहुत ऑब्सेस्ड पॉडकास्टर हूँ, बहुत ऑब्सेस्ड एथलीट हूँ, मुश्किल है ये।
yes yes yes, बहुत ये नामुमकिन है, ऑनेस्टली ये नामुमकिन है। आप, मैं सिर्फ टीचिंग को लेके ही पैशनेट हूँ, इसलिए मैंने अपने सारा पोर्टफोलियो धीरे धीरे म्यूचुअल फंड की तरफ शिफ्ट कर रहा हूँ और अब म्यूचुअल फंड्स ही पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मुझे जो चीज़, मैं एक ही चीज़ को लेके पैशनेट हूँ, टीचिंग, और जो कर रहा हूँ वही सीख रहा हूँ, वही पढ़ा रहा हूँ, उसी को मैं उसी के साथ सारे के सारा अपना गेम बना रहा हूँ।
हम्म।
तो पॉइंट यही है कि भाई आप एक्टिव इनकम पे फोकस करें। आप वीडियो एडिटर है ना, तो आप वीडियो एडिटर बने रहें, मेहनत करें उसमें, कोशिश करें आपकी वीडियो एडिटिंग जब, जब आपकी एडिटेड वीडियो जाए यूट्यूब पे तो चार लोग पूछें भाई किसने एडिट करी है, राइट। आप थंबनेल बनाते हो ना किसी के लिए, आप थंबनेल, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये न्यू एज चीज़ें हैं और लोग बाग इससे शायद कनेक्ट कर पाएँ।
हम्म।
आप अपने स्किल पे ध्यान दीजिए, उससे इनकम कमाइए और उस इनकम को लगा दीजिए कहीं पे, सेटल कर दीजिए ऐसी जगह पे जहाँ पे वो एक स्टडी रेट से ग्रो करती रहे।
हम्म।
अफलातून रेट नहीं चाहिए हमें कि भाई साहब चालीस परसेंट पर एनम आ रहा है, वो भी आ जाएगा किसी किसी साल में, हो सकता है किसी साल में दस आए, किसी साल में चालीस आए। बस आपको अपने स्किल पे ध्यान देना है। जो अपने स्किल को ग्रो करता रहेगा ना, जो अपने मेन ऑक्यूपेशन में ग्रो करता रहेगा और उसके बाद तो थोड़े से बेसिक प्रिंसिपल्स फॉलो कर लेगा। मैंने ये नहीं बोला कि जो सिर्फ अपने ऑक्यूपेशन में ग्रो करता रहेगा वो सक्सेसफुल होगा, वो नहीं होगा। आप यूएस में स्टोरी देख लो, कितने बड़े बड़े बास्केटबॉल प्लेयर्स होते हैं, इतने बड़े बड़े स्टार्स होते हैं अपने टाइम पे, अरबपति करो, अरबपति तो नहीं करोड़पति, और वो कैसे सड़कों पे घूम रहे होते हैं, अपने करियर उनका खत्म हो जाता है क्योंकि वो कमाते तो बहुत ज़्यादा हैं बट उसको उसका सेकंड पार्ट वो ढंग से रोल प्ले नहीं कर पाते, मैनेज नहीं कर पाते हैं।
हम्म। हाँ। जैसे शकील ओ नील है, बहुत साल से रिटायर्ड है, शैक आपने देखा होगा।
मैं, मेरे को, मेरे को नहीं पता।
बेसिकली वो बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐसा इंसान है जिसको अक्सर retired basketball player and investor की नज़र से देखा जाता है, ठीक है।
हम्म हम्म
आ, वो इतना ज़्यादा स्मार्ट नहीं था, तो उसने कहा मुझे एमबीए करना है, तो उसने एमबीए वगैरह कर लिया।
हम्म हम्म हम्म
उसने सही टाइम पे फिगर आउट कर लिया कि बिजनेस मैनेजमेंट क्या होती है, क्योंकि एक टिपिकल अमेरिकन जॉक है, उसका सारा का सारा फोकस ये रहा था कि बास्केटबॉलर अच्छा बनना है।
हम्म हम्म हम्म
वो he was not the best basketballer of all time, he was just you know one of the top ones for sure, but not like Michael Jordan या लेब्रॉन जेम्स, उस लेवल पे नहीं था।
hmm हम्म हम्म
उसने रियलाइज करा पैसे तो मैं भी अच्छे कमा रहा हूँ, तो उसने सही टाइम पे जाके एमबीए कर लिया, जब उसका जो उसकी तूती बोल रही थी।
हम्म हम्म
आज भी उसकी तूती बोल रही है, बिकॉज लाइक द रॉक, जो कि एक बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, लाइक केविन हार्ट, हालांकि वो तो अभी प्रैक्टिसिंग कॉमेडियन है, इन सब लोगों ने अपने पीक टाइम्स में या तो स्ट्रेटेजिक बिजनेस पार्टनर्स जिनको ये चीज़ें करनी आती हैं, या ओवर टाइम इन्वेस्टमेंट्स के थ्रू वो स्किल सीख ली।
हम्म राइट हम्म हम्म हम्म
रॉक का टकीला ब्रांड है, बहुत मोटी वैल्यूएशन है।
राइट
रायन रेनल्ड्स है जो बाहर का हॉलीवुड स्टार, जो डेडपूल पिक्चर का एक्टर है, सर उसकी वो एक फुटबॉल टीम ओन करता है यूके की, जिसने उसको एक लीग से ऊपर एक दूसरी लीग पे ले आया है।
हम्म
वो मोमेंट मार्केटिंग के बहुत सारे एड्स बनाता है, ठीक है। उसकी अपनी जिन कंपनी है, उसको पता है मेरे पे फेम है, फेम को यूज़ करता है।
राइट हाँ।
एंड नाउ ही इज उसको मतलब वो ए लिस्टर स्टार है और वो इन्वेस्टर भी है।
राइट मल्टीपल बिजनेसेस रन कर रहे हैं।
It does it doesn't even matter.
Right
Jordan Peterson इतना फेमस हो रहा था दो हज़ार सोलह में, उसको पता था ये डिक्लाइन आएगा। उसके सत्तर हजार बिजनेसेस हैं, हर जगह उसने इन्वेस्ट कर रखा है। आई थिंक ये लोग स्मार्ट है जिन्होंने रियलाइज करा कि हमारी अटेंशन टॉप पे है, हम इतना पैसा नेट कर रहे हैं, हमेशा नहीं नेट करेंगे क्योंकि अटेंशन का गेम है, इसलिए कमा के सही जगह लगा देते हैं।
राइट जो मेरी एज ग्रुप के लोग हैं I am thirty eight years old उन्हें क्रिस केन्स के बारे में एक नाम पता होगा। क्रिस केन्स एक न्यूजीलैंड के बहुत फ़ेमस क्रिकेटर होते थे। मुझे बहुत अच्छा लगता था वो व्यक्ति।
हम्म
एंड प्लीज़ मुझे करेक्ट कर दीजिएगा कमेंट्स में अगर मैं गलत बोल रहा हूँ।
हम्म
न्यूजीलैंड इंटरनेशनल क्रिकेट टीम के पार्ट थे वो, अच्छे बैट्समैन अच्छे if I am not wrong वो अच्छे बॉलर भी थे। एंड लास्ट जब उन्हें देखा कि जब लास्ट उनके बारे में आर्टिकल छपा था तो वो ट्रक के शीशे साफ कर रहे थे। राइट सही समय पे आप, आपके पास एक समय पे आएगा पैसा, आपको उस पैसे को मैनेज करना भी सीखना है। तभी मैंने बोला कि जो एक्टिव इनकम में फोकस रखिए, उसे बढ़ाइए, लेकिन एट द सेम पॉइंट ये भी सोचिए कि उसको आपने बढ़ा के सही समय पे इन्वेस्ट कहाँ पे करना है। एंड आप सर्च कर सकते हैं क्रिस केन्स के बारे में, राइट।
हम्म
और भी मैं एक दो एग्जांपल दे सकता हूँ, मुझे हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है या नहीं वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि कौन बनेगा करोड़पति के एक विनर थे mister Sushil Kumar, if I am not wrong. उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था कि बहुत सारे पैसे कमाए लेकिन शायद वो ढंग से उसको डिप्लॉय नहीं कर पाए, राइट।
हम्म
अगर भाई मैं कुछ भी गलत बोल रहा हूँ तो माफ़ी दे देना मुझे, मैं
कॉफ़ी का क्या सीन है? अच्छा।
आ, मैं सिर्फ ये थोड़े बहुत फैक्ट्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप लोग इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। बट अंडरलाइंग पॉइंट ये है कि भाई नंबर वन एक्टिव इनकम बहुत ज़बरदस्त कीजिए, उसे बढ़ाइए, उसके दिन रात उसके बारे में सोचिए वो कैसे बढ़ानी है।
हम्म।
नंबर टू, अब आप लोग आइए कि अब उसको इन्वेस्ट कैसे करना है।